हेलो थ्री एंड फैमिली, तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया हो गए और आप सभी लोग को बढ़िया होना भी चाहिए। तो फटाक से लाइक कर दो वीडियो पे, चैनल पे सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है तो उसे प्रेस करके सब्सक्राइब भी कर देना। और हाँ, कमेंट तो ध्यान से कर देना। और हाँ, कुछ काम का कमेंट करना, मतलब कुछ पूछो, क्वेश्चन वोश्चन कुछ बताओ हमको, क्योंकि कल संडे है तो देखो हो सकता है कि मैं एक एक्स्ट्रा वीडियो बना दूँ। लाइव का तो ऐसा है कि हम लाइव नहीं आ सकते हैं, बट हाँ मैं एक्स्ट्रा वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। और दिनेश कुमार ब्रो बहुत बहुत thank you for your hundred rupees के सुपर थैंक्स के लिए यार, या सुपर चैट के लिए। देखो ऐसा है कि उनका जो सुपर थैंक्स है उसमें आया हुआ है congratulation brother for complete your seven hundred episode. मैंने ध्यान नहीं दिया क्योंकि मैंने पेटीएम ओपन नहीं किया था, क्योंकि वॉलेट में बैलेंस था नहीं, बट अभी किसी को ट्रांसफ़र करने के लिए मैंने देखा था तो इसमें आपका भी डला हुआ था, तो बहुत बहुत थैंक यू दिनेश भाई। आते हैं अपन लोग सीधा ही पिछले एपिसोड पे, जो कि काफ़ी शानदार होता है। हमने देखा हुआ होता है कि जो न्यू बंदा आया हुआ होता है वो उड़ी में होता है, लेकिन जो उसके पंख काट देता है, मतलब शांत करा देता है उसे। तो मामला कुछ ऐसा था कि जोयान ने उन सभी लोगों को मार दिया होता है जो बीस्ट होते हैं। जोयान ने क्या ही इस बंदे ने मारा था। इस बंदे के मारने के बाद जो यान इससे ले लेता है पिल्स और फ्रूट्स को ऑब्जॉर्व करने लग जाता है। हालांकि ये बंदा जोयान से रिक्वेस्ट करता है कि यार एक फ्रूट तो दे दो टेस्ट करने के लिए, बट जोयान नहीं देता। क्यों? क्योंकि जोयान हरामी है, मैं भी मानता हूँ। देन हमने देखा हुआ होता है कि ये बंदा चुपचाप यहाँ से निकलने की फिराक में होता है, लेकिन ताई किंग उसे रोक देती है, जो देखकर वो तुरंत ही कहती है, हे सुंदर नारी, हे सुंदर स्त्री, हे देवी, हमें जाने दे, हमारा आपका क्या दोष। जो देखकर ताई किंग तुरंत ही कहती चुप रह चूतिए और यहीं पे बैठ, तू भाग जाएगा तो मेरी लग जाएगी। जो सुनकर तो ये बंदा हैरान होता है, लेकिन रुकता है और क्या कर सकता था। जिसके बाद जॉन इसका सोल ब्लड सेक्रीफाइस के लिए भी बोलता है, जो देखकर बंदा हाथ खड़े हुए करते हुए कहता है मर जाऊंगा लेकिन ऐसा तो कभी नहीं करूंगा, नहीं दूंगा, नहीं दूंगा, नहीं दूंगा। जो देखकर जॉन कहता है या तो दे सोल ब्लड सेक्रीफाइस या फिर जान दे, दो में से एक चीज़ तो मुझे चाहिए। जो देखकर ताई किंग इसके ऊपर अटैक के लिए बढ़ती है और ताई किंग मारने ही वाली होती है इसी की, तभी ये बंदा कहता है बस ठीक है ठीक है ठीक है, ले लो ले लो, मेरा मेरा ले लो, वो सोल ब्लड ले लो, सोल ब्लड। बीच बीच में भूल जाता है यार क्या ले लो। देन जॉन जल्द से जल्द ऊपर भी जाना चाहता था, क्योंकि जॉन को ये पता था कि यहाँ पे बंदे आ रहे हैं ताइक्सू क्लेन के, इसीलिए जॉन इस बंदे से पूछता है कि भाई इस पैटर्न के बारे में और कुछ मुझे बता जो तुझे पता हो। एपिसोड मैंने वही एंड किया होता है, तो ये जो एपिसोड है जस्ट वहीं से स्टार्ट होगा और देखते हैं कि इस एपिसोड में क्या होने वाला है। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में जॉन कहता है मैं देख रहा हूँ कि तुम्हें इन डेमोनिक पिल्स में काफ़ी इंटरेस्ट है, क्या तुम अपनी पावर को सुधारने के लिए इनका यूज़ करने के लिए काफ़ी क्यूरियस हो, तो तुम मुझे क्यों नहीं बताते कि इन पिल्स के बारे में क्या क्या क्वालिटीज़ हैं और तुम क्यों इनको लेकर इतना ज़्यादा क्यूरियस हो। जो देखकर वो बंदा दंग रह जाता है और जॉन की तरफ देखता है ऐसे जैसे मानो वो किसी अजीब पर्सन को देख रहा हो। आखिरकार अगर जॉन यहाँ पे तो, तो क्या उसे ये नहीं पता था कि इन चीज़ों का यूज़ क्या है?
लेकिन जॉन की आंखों को देखते हुए ऐसा ही लग रहा होता है जैसे जॉन कुछ भी नहीं जानता। तभी युग जियाओ जॉन की तरफ देखते हुए कहता है कि आप तियान है डेमन गॉड के बारे में जानते हैं जिनका इनहेरिटेंस लेने के लिए आप यहाँ पर आए हैं। जैसे युग जियाओ ने यह पूछा होता है जॉन तुरंत ही नामे से हिला देता है, जो देखकर युग जियाओ तुरंत कहता है ब्रदर क्या आप जानते हैं कि तियान है डेमन गॉड की पावर क्या थी? जो सुनकर जॉन भुएं चढ़ाता है और युग जियाओ की तरफ देखते हुए कहता है नहीं यार। जो देखकर युग जियाओ तुरंत ही कहता है फिर क्या तुम चूतिया हो जो यहाँ पर आए हो, मतलब एटलीस्ट तुम कहीं जा रहे हो तो उसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन तो गैदर करनी चाहिए ना। जो देखकर तो जॉन को ऐसा फील हो रहा होता है जैसे ये बंदा उसे डांट रहा है, वो डांट ही रहा है, बस उसके वर्ड इज्जतदार हैं। वो तुरंत ही कहता है तियान है डेमन गॉड एक टाइम पे इमॉर्टल गॉड पर हाफ स्टेप थे और ये भी र्यूमर था कि उसे लगभग इमॉर्टल गॉड पर ब्रेक थ्रू मिल चुका है। और यहाँ खबर फैलने के बाद इतने सारे लोग अपने लाइफ को जोखिम में डालकर आए हैं, इसका कारण तियान है डेमन गॉड का half step immortal god level पर पहुंचना और उनके इनहेरिटेंस को पाना। यहाँ तक कि मैंने सुना है कि किलिंग टावर के ऊपरी फ्लोर पर तो एशियंट लेवल के बैटल स्किल्स हैं और मुझे लगता है कि मेरे भाई को भी ये पता होना चाहिए कि भले ही एम्परर इमॉर्टल लेवल को ब्रेक थ्रू कर लिया जाए, इससे पहले कि आपके पास वास्तविक रियल एशियंट लेवल के बैटल स्किल ना हो, आप कभी भी अपनी ट्रू पावर को अनलेस नहीं कर पाएंगे। इसीलिए एशियंट लेवल के बैटल स्किल्स को हासिल करना भी काफी सारे इमॉर्टल लेवल के बॉयज का ड्रीम होता है। और किलिंग टावर के अपर फ्लोर के ऊपर बहुत सारी मैजिकल एनर्जी, बहुत सारी प्योर एनर्जी भी है और ऐसा कहा जाता है कि आप अगर उनके इनहेरिटेंस को ले लेते हैं तो आपके पास उनके काफी सारे एशियंट बैटल स्किल्स भी होंगे। साथ ही मेरे भाई मैं आपको बता दूं कि हालांकि मैं फोर्थ स्टेप पर हूं लेकिन मेरे पास कोई भी एशियंट लेवल का बैटल स्किल नहीं है। ऐसे में अगर मेरा सामना उसी लेवल के इमॉर्टल से होता है जिसके पास एशियंट लेवल का बैटल स्किल है तो उसके पास कंप्लीट प्रॉफिट होगा। इसीलिए मैं भी एक एशियंट लेवल का बैटल स्किल चाहता हूँ और इसीलिए मैं जितना ज़्यादा हो सके उतनी ज़्यादा डेमोनिक एनर्जी को गैदर करना चाहता हूँ ताकि मैं और ऊपर जा सकूं। युग जियाओ ने धीरे से जियान को यह बताया होता है और यह सुनकर तो जियान और हैरान हो गया होता है कि ऐसा है क्या। हालांकि युग जियाओ ने जो कुछ बोला था वो काफी ज्यादा हैरानगी भरा था, लेकिन जियान को पता था कि यह झूठ नहीं होना चाहिए। साथ ही उसके वर्ड्स में जियान को कोई भी कमी फील नहीं हुई थी। और एशियंट बैटल स्किल जियान तुरंत ही बड़बड़ाता है और युग जियाओ की तरफ देखता है, जिसके बाद युग जियाओ द्वारा दी गई मैजिकल पिल्स को जियान तुरंत ही स्वैलो कर लेता है और तुरंत ही कहता है तुमने सही कहा, इस लेवल की बैटल स्किल तो मेरे पास भी नहीं है। और जियान की बॉडी से एक स्ट्रॉन्ग ऑरा रिलीज होने लगता है और जियान की डेंटियान्स में जो डेमोनिक एनर्जी होती है वो फूट पड़ती है और उसके डेंटियान में जो डेमोनिक पिल होती है कंडेंस होने लगती है और उसकी जो पैटर्न होती है जो फिर 22 हो गई होती हैं और ये अब हल्की हल्की ब्लू कलर की हो गई थी और लगातार कंडेंस हो रही थी। जॉन महसूस कर सकता कि इनके अंदर की जो पावर वो बढ़ती जा रही है। हालांकि जॉन को नहीं पता था कि इन मैजिकल पिल का क्या यूज होगा, लेकिन डेमोनिक एनर्जी ने तियाने की मैजिकल एनर्जी को उसके इनहेरिटेंस से जोड़ कर रखा था। साथ ही जॉन इसका यूज करके तियाने डेमन गॉड के लाइट एलिफेंट टेक्निक को भी शो कर सकता था। इसके लिए जॉन को इस डेमोनिक एनर्जी की जरूरत थी और अब जॉन ने सुना कि उसके पास कुछ एशियंट लेवल के बैटल स्किल हो सकते हैं। हालांकि जॉन को पता नहीं था कि टेक्निक चाहे वहां मौजूद हो या ना हो, लेकिन कम से कम उसकी प्रेजेंट टाइम की पावर के साथ वाइड स्प्रेड टावर तो उसे एशियंट बैटल स्किल नहीं देगा। तभी जान कहता है ओल्ड जान क्या हमारे बैटल स्किल एरिना में कोई एशियंट लेवल का बैटल स्किल है? और जान की सोल सीधा ही वाइड स्प्रेड टावर के अंदर चली जाती है।
जो देखकर ओल्ड जान तुरंत ही कहते हैं, बैटल स्किल एरिया में योहानिस ने ऐसे काफी सारे बैटल स्किल पीछे छोड़ दिए हैं, लेकिन इनमें से सबसे स्ट्रॉन्ग केवल क्रिएशन लेवल के ऊपर है और एशियंट लेवल पर शायद, क्योंकि ऐसे स्किल्स को फिर स्क्रॉल में सेव नहीं किया जा सकता, इसीलिए आपको क्रिएशन लेवल के ऊपर के बैटल स्किल्स को खुद ही खोजना होगा। उनकी बात को सुनकर जॉन एक पल के लिए भंड खड़ा रह जाता है और ओल्ड जान की तरफ देखते हुए कहता है, तो ये आप मुझे कब बताने वाले थे? नहीं मतलब कब बताने वाले थे कि इसके बाद के लेवल्स के जो स्किल हम मुझे खुद खोजने हैं, सारे मिलके हमको चूतिया बना रहे हैं। जॉन की पूछताछ के बाद ओल्ड जान ने जॉन को बता दिया होता है और जॉन ने तो यहाँ पे सोचा था कि योहानिस द्वारा बनाए गए बैटल स्किल काफी अच्छे होंगे, यहाँ तक कि एशियंट स्किल के ऊपर के भी होंगे, लेकिन जॉन को उम्मीद नहीं थी कि इस लेवल पर केवल क्रिएशन लेवल तक के बैटल स्किल थे। चलो अच्छा है मैंने लकीली टाइम पर पूछ लिया, अब मुझे एशियंट लेवल के बैटल स्किल्स चाहिए जो कि यहाँ मुझे मिल सकते हैं। अब जियान को तियान है डेमन गॉड के इनहेरिटेंस में थोड़ा थोड़ा इंटरेस्ट आ रहा होता है और जॉन समझ गया होते एशियंट बैटल स्किल इतने ज़्यादा प्रीसियस है। यही एक रीज़न है कि इतने सारे इमॉर्टल लेवल के वॉरियर्स यहाँ पे अपनी जान और प्राण जोखिम में डाल कर आ रहे हैं। और जो यान को भी अब ये इनहेरिटेंस चाहिए था, जो यान जुआन टैन ट्रू रियलम से नहीं है, इसीलिए उसे तियान है डेमन गॉड के बारे में ज्यादा नहीं पता था, ना ही उसने सुना था, ना ही वो जानता था कि उनके पास किस तरीके का इनहेरिटेंस और वो कितना पावरफुल है। लेकिन जॉन को केवल इतना पता था कि इनहेरिटेंस काफी ज्यादा पावरफुल है और कम से कम एम्परर इमॉर्टल लेवल के वॉरियर के लिए तो ये कंप्लीट अट्रैक्शन है। तो फाइटिंग गॉड के साथ जो यान को तो इसका इंटरेक्शन रखना ही चाहिए। साथ ही इस मामले में कॉम्पिटिशन होना भी तय ही था। थोड़ी देर के बाद जोयान धीरे धीरे अपनी आंखें खोलता है, उसके बॉडी में जो मैजिकल पैटर्न होते हैं अब तक 36 पैटर्न कंडेंस हो चुके होते हैं। साथ ही ग्रीन मैजिकल पिल भी तेजी से साइन हो रही होती है और इस टाइम पे जोयान महसूस कर सकता था कि तियान है डेमन एलिफेंट लाइट के सबसे स्ट्रॉन्ग लेवल को भी जोयान अनलिस्ट कर सकता है। साथ ही मैजिकल पिल को ऑब्जर्व करने के बाद जोयान धीरे धीरे खड़ा होता है और सबसे पहले जो एक्सपीरियंस करता है वो ये था कि यह वास्तव में एक ट्रेजर था। साथ ही जोयान और पिल्स को कंडेंस करना कंटिन्यू नहीं रखता क्योंकि जोयान को पता था यह कोई खाना पीना नहीं है, जितना पचा पाओ उतना ही अंदर डालो, जल्दबाजी में कोई भी गलती नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अब जोयान की बॉडी में पहले से ही 1.2 बिलियन तक कोई स्टार पहुंच चुके होते हैं। भले ही वो इसे और भी ज़्यादा निकलना कंटिन्यू रखे। अब जोयान की बॉडी में जो कोई स्टार बढ़ रहे होते हैं वो काफ़ी स्लो हो गए होते हैं। साथ ही धीरे धीरे जोयान अब एक बैरियर पर पहुंच रहा होता है जहां से उसकी पावर बढ़ने में थोड़ा सा मुश्किल उसे फील हो रही होती है। तभी जान कहता है इस बार मैंने three hundred billion three hundred million origin कोई पिल को सुधारा है, इसलिए यह सुधार काफ़ी बड़ा होना चाहिए। जॉन लालच से अभ्या कल्टीवेट करना कंटिन्यू नहीं रखना चाहता था। इस टाइम पे जॉन की आंखें जो होती है वो काफ़ी थॉटफुल दिखाई दे रही थी। यहाँ पे जॉन यही सोच रहा होता है कि ये जो पांच ताइक्सू वर्ल्ड के लोग आ रहे हैं ये उसका बहुत ज़्यादा टाइम बर्बाद नहीं करेंगे, क्योंकि वो इस जगह के रूल्स को तोड़ नहीं सकते, लेकिन उसके पास पर्याप्त मैजिकल पिल तो होनी चाहिए, तभी तो वो अपर रियलम तक आ पाएंगे ना। इसीलिए अपर रियलम अपर एरिया के अंदर एंटर होने के लिए उन्हें मैजिकल पिल के लिए कॉम्पिटिट करना होगा और किलिंग टावर के जितने ऊपर तक वो आएंगे उन्हें अपनी पिल को अपग्रेड करने की जरूरत होगी। जिसके बाद जॉन तुरंत कहता है क्या सिक्स फ्लोर पर कहीं और कोई ऐसी जगह है जहां मुझे डेमोनिक एनर्जी मिल सकती है। जॉन जैसे ही खड़ा होता है उसने सभी पिल्स को ऑब्जॉर्व कर लिया होता है। साथ ही अब भी जॉन के पास पांच डेमोनिक फ्रूट बचे हुए होते हैं। हालांकि जॉन इन्हें अभी भी सॉल्व करना चाहता था, लेकिन जॉन को पता था कि इसके अंदर की जो एनर्जी वो काफ़ी प्योर है, और अभी इसे स्वैलो करने पर ज़्यादा प्रॉफिट फील होगा नहीं। तभी युग जियाओ तुरंत ही कहता है, ये जगह केवल मैंग्रोव के ट्री ही उगे हुए हैं जिनमें डेमोनिक फ्रूट उगते हैं, और यहाँ पे पाँच या छः फ्रूट थे, ले पाँच या छः ट्री थे, लेकिन उन सभी के फ्रूट तोड़ लिए गए हैं क्योंकि मैं आसपास घूम चुका हूँ। जो सुनकर जॉन कुछ नहीं बोलता और सिहलाता है और तुरंत ही कहता है उस सिचुएशन में चलो सेवेंथ फ्लोर पर चलते हैं, क्योंकि मैजिकल पिल के साथ जो यान की पावर पहले से ही बढ़ गई थी। साथ ही कुछ स्ट्रॉन्ग लोग पहले से ही बिना किसी हिचकिचाहट के ऊपर वाले लेवल पर जा चुके होते हैं और जोयान भी वहां जल्द से जल्द जाना चाहता था क्योंकि पहले आओ पहले पाओ का नियम ही लागू होता था। सौभाग्य से जॉन के मैजिकल पिल काफ़ी ज़्यादा तेजी से बेहतर हो रहे थे और जितना जल्दी आप और ज़्यादा ऊपर लेवल पर जाएंगे आपको और अच्छी चीज़ों मिलने की पॉसिबिलिटी बढ़ती जाएगी। जिसके बाद जॉन की बॉडी बहते हुए सेवेंथ फ्लोर पर जाने वाली होती है। साथ ही हर एक जो फ्लोर होता है वो लगभग इक्वल होता है। साथ ही ये जो लाइट होती है वो इतनी ज़्यादा आइकॉनिक होती है कि आप इसे दूर से ही चमकता हुआ देख सकते थे। इस टाइम पे युग जियाओ की आंखें चमक रही होती क्योंकि वो जानता था कि अब उसके पास जॉन से छुटकारा पाने का एक बड़ा मौका होगा। तीनों ही फिगर इस बीम में गायब हो जाती है और तीनों ही लोग सक्सेसफुली सेवेंथ फ्लोर पर पहुंच जाते हैं। और उन तीनों के गायब होने के थोड़ी देर बाद सिक्स्थ फ्लोर पर एक फिगर दिखाई देती है, लेकिन उसे कुछ नहीं मिलता और वो तुरंत ही कहता है ऐसा नहीं होना चाहिए, मैं बहुत तेज हूँ, क्या वो पहले ही सेवेंथ फ्लोर पर जा चुके हैं? और वहीं चढ़ा तो एक बंदा हेल्पलेस तरीके से स्माइल करता है और ये कोई और नहीं बल्कि सेंजू होता है, जिसे जॉन ने पीछे छोड़ दिया होता और आखिरकार उसने भी काफी सारी डेमोनिक एनर्जी कंडेंस कर ली होती है और सिक्स फ्लोर के अंदर एंटर होने के लिए वो क्वालिफाई था। साथ ही सेंजू यहाँ पर तुरंत ही आगे निकलते हुए डेमोनिक एनर्जी की तलाश करने लगता है क्योंकि उसे पता था कि अगर वो आगे बढ़ता रहेगा तो किसी ना किसी मोमेंट पर जो यान और बाकी टीम को ढूंढ ही लेगा। कुछ लोगों को भागने के लिए बेताब होते हैं जबकि बाकी लोग उनका बेताबी से पीछा कर रहे होते हैं। सेंजू यहाँ पे चुपचाप बस अपने दिल में भगवान से मना रहा होता है कि उसका सामना किसी स्ट्रॉन्ग पर्सन से ना हो। साथ ही वो तुरंत ही कहता है मुझे हमेशा लगता है कि इस टावर में कुछ तो बड़ा होगा, जब तक कि जोयान की हत्या करने का किसी का इरादा नहीं है। एम्प्रेस उसके साथ है, हम में से कोई भी उसे मार नहीं सकता। साथ ही ऐसा लगता है कि वो कुछ खतरों के बारे में पहले से ही सचेत है। ऐसा लगता है कि हम बस यहाँ मरने का इंतजार कर रहे हैं। इस टाइम पे हर कोई किलिंग टावर में फंसा हुआ होता है और कोई नहीं जानता था कि वे यहाँ से कब निकल पाएंगे। आखिरकार हजारों लोग इस टावर के अंदर दाखिल हुए होते हैं और बड़ी क्वांटिटी में लोगों ने टावर के फर्स्ट फ्लोर पर ही रहना पसंद किया था। हालांकि जैसे जैसे टाइम बीतता गया कुछ लोगों के अंदर के पेशेंस की कमी के कारण उन्होंने आगे बढ़ना कंटिन्यू रखा और जैसे जैसे आप ऊपर जाएंगे लोगों की क्वांटिटी ऑब्वियसली कम होती जाएगी, लेकिन जोयान आंख मूंद कर स्पीड से आगे बढ़ रहा था। आखिरकार जोयान का जो टारगेट था, हालांकि जोयान का जो टारगेट होता है वो एसेंट बैटल स्किल हासिल करना नहीं बल्कि उसका मोटिव अभी भी अपनी पावर को सुधारना था, क्योंकि जो यान जानता था कि उसका टारगेट सेनेक्सी वर्ल्ड को बचाना है। सेवेंथ फ्लोर अभी भी धुंधली होती है और युगजियाओ की जो फिगर होती है लाइट के रेस से बाहर निकलती है। वो चारों तरफ देखता है तो ना ताई किंग होती ना ही जोयान, जो देखकर वो खुशी से उछलते हुए कहता है हुर्रे मैं आजाद हूँ, सब कुछ वैसा ही था जैसा मैंने उम्मीद की, अब पकड़ के दिखाओ मुझे। इतनी बड़ी जगह पर तुम तीन लोग मुझे नहीं ढूंढ पाओगे, एक दूसरे से मिलने की पॉसिबिलिटी बेहद कम है।
अब मैं काफिर आखिरकार मैंने इन घटिया लोगों को छोड़ ही दिया। लकीली मेरे पास एक बैकअप स्ट्रेटजी थी, जिसके बाद युगजियाओ तुरंत ही एक डायमंड फ्रूट को अपने हाथ से निकालता है और तुरंत ही उसे अपने मुंह के अंदर डालने के लिए फेंक देता है। युगजियाओ तो एकदम हैप्पी होता है भाई कि बस पीछा छूट गया, अब कुछ नहीं, ये फ्रूट मेरा है, मैं टेस्ट करूंगा कि कैसा है। लेकिन तभी एक आवाज आती है, स्वीप, और लाइट ग्लो होती है, जो देखकर युगजियाओ थोड़ा सा हैरान होता है कि क्या हुआ, फ्रूट अब तक मुंह तक पहुंचा क्यों नहीं। लेकिन तभी वो देखता है दो फिगर, और वो हाथ जिसमें उसने फ्रूट पकड़ रखा था वो हाथ ही गायब होता है। फ्रूट उठाते भाई हाथ ही उठा लिया। ये देखकर युगजियाओ हैरान रह जाता है कि हाथ गया, फ्रूट तो गया तो गया। युगजियाओ का चेहरा एकदम सफेद हो गया होता है, उसके चेहरे पे एकदम हैरान इंप्रेशन होते हैं जिसे एक्सप्लेन कर पाना भी काफी ज्यादा मुश्किल होता है। उसके मुंह से केवल यही निकलता है, impossible, impossible, it's not a possible, how can you do this. एक ही समय पे पहली मंजिल पर तीनों लोगों का एक ही टाइम पर पहुंचना इम्पॉसिबल था। युगजियाओ को भरोसा नहीं हो रहा था। दूसरी तरफ ये ताई किंग ही थी जिसने उसका हाथ काट दिया था और ये फ्रूट जो यान की तरफ ले आई थी हाथ सहित, जो देखकर जियान तुरंत कहते तो आपने कहा था कि सभी फ्रूट्स दूसरों ने ले लिए थे, इसका मतलब है कि वो दूसरे आप ही हैं। जान कोल्ड आई के साथ युगजियाओ की तरफ देखता है, जो देखकर युगजियाओ तुरंत ही माफी मांगते हुए स्माइल करता है, अरे सॉरी सॉरी, आप किस बारे में बात कर रहे हैं, ये फ्रूट मेरा नहीं है, मैंने बड़ी मुश्किल से इसे पाया था, मैंने बड़ी मुश्किल से इसे पाया था, मैं बस इसे टेस्ट करने ही वाला था कि आपने इसे छीन लिया। तभी जान कहता है ताई किंग वेट किस बात का कर रही हो, जाओ, मुझे नहीं पता कि ये सच कह रहा है या झूठ, इसे रखना बेकार है। जान कितना कहते ही ताई किंग के हाथ की जो स्वॉर्ड होती है वो साइन होने लगती है और वो तुरंत ही युग जियाओ की तरफ दौड़ने लगती है किलिंग इंटेंट और के साथ, अब मार डालूंगी। ताई किंग की बॉडी से इतना स्ट्रॉन्ग किलिंग इंटेंट निकल रहा होता है कि बंदा भी हैरान हो गया होता है। तभी वो तुरंत ही ताई किंग को अपनी तरफ आते हुए देखकर कहता है एक मिनट रुकिए, एक मिनट रुकिए, एक मिनट रुकिए, रुकिए रुकिए भाई, मैं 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 बहुत टेंशन में हूँ, क्या मैंने इसे आपके लिए नहीं बचाया था, मेरे पास केवल छह और हैं, आप इन्हें रख सकते हैं। और इतना कहकर युग जियाओ अपने हाथ से छह और डेमन फ्रूट निकालकर जॉन की तरफ दे देता है। दूसरी तरफ ताई किंग को अपनी स्वॉर्ड रोकनी पड़ती है और जॉन हाथ लहराता है और उन फ्रूट्स को अपनी स्टोरेज रिंग में रख लेता है। जॉन तुरंत कहता है पिछले पांच को जोड़ते हो अब टोटल ग्यारह है, कुछ देर और अच्छे मौके के बाद मैं नाइन स्टार के लेट स्टेज पर सक्सेसफुली ब्रेक थ्रू कर लूंगा। साथ ही जॉन यहाँ पे युग जियाओ को ज्यादा एम्बेरस करना कंटिन्यू नहीं रखता, बल्कि चारों तरफ देखता है जहाँ का एटमॉस्फेयर काफी शांत होता है। साथ ही ऐसा लग रहा था जैसे सेवेंथ फ्लोर पर पहुंचने वाले ये लोग पहले पर्सन हो। वास्तव में जॉन की स्पीड काफी तेज नहीं थी, लेकिन इसे धीमा भी नहीं कहा जा सकता, क्योंकि जॉन ने अपनी पावर को सुधारने के लिए टाइम बिताया था, लेकिन बाकी लोगों को भी एनर्जी गैदर करने में काफी ज्यादा टाइम लग रहा था। लेकिन ऐसे भी कुछ लोग हैं जो कि एनर्जी यानी कि अपनी पावर को बढ़ाने के लिए ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं रखते, क्योंकि वो पहले ही इमॉर्टल लेवल पर पहुंच चुके हैं और हो सकता है उनमें से ऐसे बहुत से लोग हों जो और भी ऊपर तक पहुंच चुके हों।
हालांकि जान की डोमेन लेवल की स्पिरिचुअल पावर तुरंत ही फैल जाती है और आसपास के एरिया को कवर कर लेती है। साथ ही आसपास क्योंकि डेमोनिक एनर्जी फैली हुई थी इसलिए बहुत कम एरिया होता है जहाँ पे जो यान अपनी पावर से देख सकता था। यहाँ तक यहाँ पे घात लगाकर अटैक करना भी काफ़ी पॉसिबल था। तभी यान कहता मुझे लगता है यहाँ पे कोई घात लगाकर बैठा हुआ है। जो सुनकर युगजाओ तुरंत ही अलर्ट हो जाता है और उसकी खूबसूरत आंखें चारों तरफ सीरियस होकर देखने लगती हैं। इस समय युगजिया और ताई किंग की तो सोल कांप उठी होती है और उनकी बॉडी में अनजाने से सिकुड़न और पेन फील होने लगता है। जुआन की आंखों के सामने भी अंधेरा छा गया होता है, लेकिन इस समय डेमन गॉड का मॉक जो यान के फोरहेड पर साइन होता है और सोल ईटर क्लोन जुआन की बॉडी के साथ फ्यूज हो जाता है, जिसके कारण जोयान इस चीज से इफेक्टिव नहीं होता और जुआन तुरंत ही कहता है सोल अटैक। हालांकि जुआन ने भी इस टाइम पे हिलने डुलने की हिम्मत नहीं की होती और नाटक करता है कि जैसे वो भी कैपेबल नहीं है, तब तक जब तक कि तीन हल्की रस्सी लंबे सांपों की तरह उनकी तरफ नहीं आ जाती। फिर जुआन जोर जबरदस्ती नहीं करता, जबकि चुपचाप ताई किंग और युगजियाओ की तरह इन रस्सियों में कसकर बंध जाता है। हालांकि ये दोनों लोग काफी पेन में लग रहे होते हैं, जिससे पता चल रहा था कि ऐसी सोल अटैक कर पाने वाला पर्सन पावरफुल पर्सन होना चाहिए। तब यान कहता है कितनी पावरफुल स्पिरिचुअल पावर है, यहाँ तक कि मुझसे भी ज्यादा पावरफुल। क्या ये डोमेन लेवल के ऊपर की स्पिरिचुअल पावर हो सकती है? जॉन हल्के से अपने दिल में बड़बड़ाता है और उन तीनों रस्सियों को देखता है जिसने उन्हें बांध दिया था। जिसके बाद एक पर्सन वहां पे अपेयर होता है जिसके चारों तरफ ये फॉग होती है और वो क्रुएल्टी से इन तीनों को देख रहा होता है। जॉन की नज़र तीन लोगों पर पड़ती तो वो भौचक्कर आ गया होता है, क्योंकि ये जो तीन लोग आए थे वो पावर में कमजोर नहीं थे। एक फोर्थ स्टेप एम्परर इमॉर्टल था, एक थर्ड स्टेप, लेकिन वो जॉन के इमेजिनेशन जितने स्ट्रांग नहीं होते जितना कि जॉन ने सोच लिया था। साथ ही उसने अपने सामने के तीनों लोगों में से जिसके पास स्ट्रॉन्ग स्पिरिचुअल पावर होती है वो केवल होली रियलम की थी, लेकिन इस टाइम पे ताई किंग और युग जियाओ को जो कवर कर रहा होता है उस पर्सन की स्पिरिचुअल पावर काफी ज्यादा पावरफुल लग रही होती है। लकीली जो यान सोल अटैक से अपने आप को रजिस्ट कर सकता था, क्योंकि सोल ईटर क्लेन के क्लोन के ऊपर सोल अटैक का कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता था। तभी एक बंदा तुरंत कहता जल्दी से उस पर एक्शन लो और उन्हें मौका मत दो। हालांकि उन्होंने केवल सोल ही सोल में बात की थी, यानी टेलीपैथी का यूज करके, लेकिन जॉन क्योंकि थाउजेंड ऑफ सोल्स को रखते हुए सोल ईटर क्लोन के साथ इंटर हो चुका था, फ्यूज हो चुका था, जॉन हर एक टेलीपैथी को सुन सकता था। साथ ही जॉन यहाँ पे हैरान था कि अगर कोई वास्तव में एल्यूजनरी रियलम का एक स्ट्रॉन्ग पर्सन भी है तो भले ही सोल ईटर क्लोन ही क्यों ना हो, जो यान को यकीन नहीं था कि वो इस लेवल के पर्सन को हरा पाएगा। हालांकि यहाँ पर बहुत सारे इमॉर्टल लोग हैं जिनसे जॉन मिल चुका है, लेकिन एल्यूजनरी रियलम की स्पिरिचुअल पावर अभी भी एक स्ट्रॉन्ग स्पिरिचुअल पावर है, इसलिए जॉन को नहीं पता था कि इसकी पावर कितनी होगी। बेशक ऐसा लगता है कि एल्यूजनरी रियलम वाले पर्सन ने स्पिरिचुअल अटैक करते समय पर्दे के पीछे रहना ही चूज किया था, और इसकी सबसे ज्यादा पॉसिबिलिटी है कि उसने ऐसा इसलिए किया क्योंकि उसकी पावर ज्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है, तो मरने से बचने के लिए उसने ऐसा किया होता है। साथ ही यहाँ पर जो वो बंदा होता है वो एक हेल्पर के तौर पर वर्क कर रहा होता है, और बाकी के जो ये तीन होते हैं ये कसाई की तरह चाकू लेकर आ गए होते हैं कि हम मार डालेंगे बाकी लोगों को। ताई किंग युग जियाओ के प्रेजेंट टाइम की सिचुएशन को देखते हुए वो इसमें हिलने डुलने में कैपेबल नहीं होते, भले ही वो फोर्थ और फिफ्थ स्टेप के हों। साथ ही इनके चेहरे पर पेन को साफ देखा जा सकता था, जैसे कि वो लोग वास्तव में किसी एल्यूजन में फंस गए हों। न केवल फोर्थ स्टेप बल्कि थर्ड स्टेप भी इन दोनों लोगों को आराम से मार सकता था। साथ ही इन तीनों ने पहले से ही धावा बोल दिया होता और ये सुरक्षित रहने के लिए और बिना किसी दुर्घटना के बचने के लिए जियान और बाकी लोगों को रस्सियों से रोक भी रहे होते हैं ताकि आराम से मारा जा सके। साथ ही इनमें से सबसे strong person fourth step emperor immortal होता है और उसकी पांचों ही उंगलियां क्लॉ में बदलते हुए ताई किंग की चेस्ट की बे, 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 ताई किंग की नहीं, छी छी गंदी बात, पीछे तरफ से जाके पीठ की तरफ से अटैक कर, मेरी तो सुनेगा ही नहीं भाई, वो तो कर चुका है। ये हाथ को क्लॉ में बदल कर भाई ताई किंग की चेस्ट की तरफ बढ़ा देता है, क्योंकि चाहे कोई भी हो दिल सबकी कमजोरी होती है यार, दिल ही तो कमजोरी है। डायलॉग भी है ना कि काके जे दिल ना कापा ना ते दुनिया कापेगी। चाहे ये मॉर्टल हो या इमॉर्टल, बेशक फिफ्थ स्टेप का एम्परर इमॉर्टल भी अगर उसका हार्ट छीन लिया जाता तो उसे काफ़ी ज़्यादा नुकसान होगा। हालांकि उसे हैवीली इंजर्ड तो नहीं करेगा, लेकिन उसकी पावर को जरूर नीचे गिरा देगा। साथ ही अगर आप फिफ्थ स्टेप के एम्परर इमॉर्टल लेवल के बंदे का हार्ट लेना चाहते हैं तो आपको उसके इमॉर्टल बोन्स को भी ब्रेक करना होगा, क्योंकि इस स्टेप के बंदों की जो बोन्स होती है वो भी स्ट्रांग हो चुकी होती हैं। साथ ही उस आदमी की जो उंगलियां ताई किंग की छाती में घुस रही होती है, इस टाइम पे ताई किंग की बॉडी से भी एक पावरफुल इमॉर्टल पावर निकलती है और भले ही इस समय ताई किंग पूरी तरीके से बेहोश हो गई थी, उसकी बॉडी में इमॉर्टल पावर अभी भी मौजूद होती जो अपने मास्टर को प्रोटेक्ट कर रही थी। साथ ही ब्लड के टपकने के साथ ही उस हार्ट के सामने जो चीज़ होती है वो होती है इमॉर्टल गोल्डन बोन, जो बेहद हार्ड लग रही होती है, जिसे आदमी हल्का सा स्क्रैच भी नहीं मार पाया था। साथ ही वो पांच उंगलियों से फिस्ट बनाते हुए उसे तोड़ने के लिए तैयार होता है। वो उसकी चेस्ट की हड्डी पर जोर से अटैक करता है। बे साले उस चक्कर में कुछ और भी टूट जाएगा, बोल रहा हूँ पीछे से अटैक कर ले। हालांकि ये फोर्थ स्टेप का एम्परर इमॉर्टल होता है और इसके हर एक पंच के अंदर काफ़ी पावरफुल इमॉर्टल पावर भी होती है, जिसने ताई किंग को हिलाकर रख दिया होता है, ताई किंग की इमॉर्टल बोन को हिलाकर रख दिया होता है। इस टाइम पे ताई किंग भी आधी खून से लथपथ होती है और उसकी आंखें खाली। हालांकि उसकी आंखें खुली हुई होती लेकिन उसमें कोई चमक नहीं थी, क्योंकि इस तरीके के पेन ने भी उसे अभी तक इस एल्यूजन से नहीं जगाया था। और अगर ये कंटिन्यू रहा तो ताई किंग के इमॉर्टल बोन्स टूट जाएंगे और एक बार अगर उसका दिल निकाल लिया गया और इमॉर्टल बोन डैमेज कर दी गई तो ताई किंग के लिए जिंदा रहना काफी ज्यादा मुश्किल होगा, भले ही वो फिफ्थ स्टेप पर हो और उसकी पावर नीचे गिर जाएगी। जहां तक जुआन होता है वो अभी भी चिल खड़ा हुआ होता, बहन का घोड़ा है भाई जुआन, कोई भरोसा ना करो इस पे। अब उसी टाइम पे जुआन की बॉडी के सामने भी एक बंदा आता है जो सबसे कमजोर था और सेकंड स्टेप एम्परर मॉर्टल होता है। वो जुआन को अजीब तरीके से देख रहा होता है क्योंकि उसे कभी भी फाइटिंग गॉड को लड़ते हुए यहाँ तक पहुंचते हुए नहीं देखा था। वो तुरंत ही चिल्लाते हुए कहता है अनबिलीवेबल यार, भाई लोग देखो ये फाइटिंग गॉड है, लेकिन मुझे समझ में नहीं आ रहा कि एक फाइटिंग गॉड यहाँ तक आ कैसे गया। यहाँ तक आने में कैपेबल होना इसके लिए एक अचीवमेंट होना चाहिए। जाहिर है ये आदमी सोच रहा होता है कि ताई किंग और युगजियाओ दोनों ही जो यान को यहाँ तक लेकर आए होंगे। साथ ही जान की आंखें यहाँ पे सुस्त होती है और जान की आंखों में कोई उतार चढ़ाव नहीं था, इसीलिए ऐसा लग रहा होता है कि जो यान भी बेहोश है और नहीं भी होगा तो भी ये फाइटिंग गॉड की बार के साथ क्या उखाड़ लेगा। ये बंदा जॉन की तरफ देखकर जोर जोर से हंस रहा होता है कि ओहो निकाल ली नौटंकी जैसे एनिमी के बंदे को मारने के बाद। अपन उसे पूरा फिनिश नहीं करते बीजीएमआई में, बल्कि उसके सामने अपन मुजरा कर रहे होते हैं कि देख डांस देख के मर, क्योंकि इसके बाद तू नरक जाने वाला है। जिसके बाद वो जॉन को देखते हुए अपने सिर को ऊपर उठाता है और कहता है चलो मरने को तैयार हो जाओ बाबू मोसाई।
और जो यान की तरफ अटैक करने के लिए नाचते हुए कूदते हुए आ ही रहा होता है कि तभी सडनली एक झटका उसे लगता है। हालांकि वो लापरवाह होता है, लेकिन तभी उसे फील होता है कि एक हाथ उसकी छाती के अंदर घुस चुका है और उसकी पूरी बॉडी अकड़ चुकी है। जिसके बाद वो अपना चेहरा नीचे करता है, एक हाथ देखता है, फिर चेहरा ऊपर करके सामने जो यान को देखता है। ये सब कुछ इतना ज़्यादा सडनली हो गया था कि उसके पास रिएक्ट करने का टाइम ही नहीं था। जिसके बाद जॉन कहता है क्योंकि आपके लास्ट वर्ड है, मैं आपकी मदद करूंगा। यहाँ पे मरना आपकी बॉडी के लिए और आपकी लाइफ के लिए एक अचीवमेंट होना चाहिए। जैसे ही जॉन की आवाज़ निकलती है, बाकी दो चूतियों के कानों में भी ये पड़ती है और ऐसा लगता है कि उनके कामों में जैसे थंडर स्ट्राइक हो गई हो। तभी जॉन अपने हाथ को धीरे धीरे बाहर निकालता है और जॉन के हाथ में होता है सेकंड स्टेप एम्परर मॉर्टल का हार्ट, जो देखकर वो दूसरा बंदा तुरंत ही कहते हैं ये कैसे हो सकता है, वो फैंटम स्काई रियलम द्वारा कंट्रोल से कैसे बच सकता है। दूसरा दूसरे स्टेप का जो एम्परर मॉर्टल होता है वो खून थूकते हुए डरते हुए पीछे की तरफ जाकर गिरता है और डरते हुए कहता है न, न, नहीं न, नहीं ये नहीं हो सकता, मर चुके हो तुम। दूसरा फोर्थ स्टेप का जो बंदा होता है वो तुरंत ही अपना पंच ताई किंग को मारने वाला होता है, रोक लेता है और जो यान की तरफ देखते हुए भौहें चढ़ाते हुए कहता है क्या हुआ। तभी आवाज आती है ब्रदर लुओ सैंग, ब्रदर यीहू मुझे बचाओ, उसने मेरा दिल छीन लिया। बहन के घोड़े तू छीन रहा है सबका तब चलेगा। जैसे ये बंदा दहाड़ रहा होता है इसके जो इंप्रेशन होते हैं काफी ज्यादा कोल्ड लग रहे होते हैं और जॉन के उससे भी ज्यादा कोल्ड। जॉन तुरंत ही अपने हाथ से उसके दिल को दबाता है। तभी फोर्थ स्टेप का जो बंदा होता है तुरंत ही कहता है तुम बास्टर्ड बदमाश, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ऐसा घटिया काम करने की। देख रहे हो मतलब यार घटिया काम ये कर रहे हैं, बंदे को स्पिरिचुअल पावर से कैद करके उसका दिल निकाल रहे हैं और वही काम इनके साथ कर दिया गया तो घटिया काम। मतलब तुम मारो तो सही, हम तुमको घुस के मार दे तो गलत, सही खेल रहे हो बंदे। ये तुरंत ही अपनी पावर के साथ जॉन की तरफ बढ़ने लगता है। तभी जॉन भी धीरे धीरे अपने सिर को उठाते हुए लुओ सैंग की तरफ देखता है और जॉन का चेहरा एकदम शांत होता है। जिसके बाद जॉन की उंगली कड़ी हो गई होती है और एक ब्लास्ट होता है और गोल्डन हार्ट फट गया होता है। इस बंदे ने अपना दिल खो दिया था इसीलिए मुंह से खून निकलता है। लकीली ये सेकंड स्टेप पर था इसीलिए ये एक स्टेप नीचे गिर जाता है और power one step fighting god पर one step emperor mortal level पर आ जाती है। लेकिन बेचारे को अभी भी उम्मीद नहीं थी कि वो एक फाइटिंग गॉड नाम फाइटिंग गॉड लेवल के बंदे के सामने पेला जा चुका है। जिसके बाद जो है फोर्थ है four step emperor mortal level के बंदे के सामने उसके दिल की गोल्डन ड्रॉप को जेट की बोतल में डालते हुए कहता है ये तो निपट गया, तुम हिम्मत क्यों नहीं करते, आओ। ऐसा लग रहा होता है जॉन का कोई सीन से मतलब ही नहीं है, जो आएगा पेल दिया जाएगा। और इस सीन को देखकर उस आदमी को ऐसा लगता है जैसे उसके ऊपर बिजली गिर गई हो कि क्या यह बंदा जानता नहीं है पावर के बीच का गैप। वो तुरंत ही कहता है यू एक्शन लो और उसे मिटा दो, इन दोनों को तुम मेरे ऊपर छोड़ दो। और लुओ सेंग नाम का जो बंदा होता है तीनों में सबसे स्ट्रॉन्ग था और एम्परर मॉर्टल के फोर्थ स्टेप पर होता है। जो सब यूहू नाम का बंदा थोड़ा कमजोर था और थर्ड स्टेप पर था, लेकिन वो तुरंत ही हिलाते हुए जॉन की तरफ बढ़ता है। दोस्तों अब लुओ सैंग और ईहू यहाँ पे हैरान भी होते उन्हें अजीब लग रहा होता कि जॉन उनके सोल कंट्रोल एबिलिटी से बच कैसे गया। आखिरकार दो लोग जो जॉन से भी पावरफुल थे वो इसका सामना नहीं कर पाए, तो जॉन के लिए ऐसा कर पाना कैसे पॉसिबल हो सकता है। इसके अलावा जो यान ने इतने खतरनाक अटैक को चाल को अंजाम दिया और फाइटिंग गॉड की पावर के साथ एक इमॉर्टल का हार्ट छीन लिया, तब यान कहता मुझे अंदाजा लगाने दो एल्यूजनरी रियलम की स्पिरिचुअल वाला पर्सन कहाँ छिपा है। जैसे ही जॉन की आवाज़ आती है, लुओ सेंग की नज़र जो यान की तरफ़ आ जाती है। ईहू, कोई कसर मत छोड़ो और उसे जल्द से जल्द मार डालो। लुओ सेंग ने जितना तेज़ी से कहा होता है, ईहू से उतना ही ज़्यादा सीरियस लेकर उतनी ही तेज़ी से जॉन की तरफ़ बढ़ जाता है। लेकिन वो तुरंत ही कहता है, इस बंदे में कुछ गड़बड़ भी ज़रूर है, क्यों ना एकजुट होकर उसे मारे। ऐसा लग रहा था लुओ सेंग ने भी कुछ नोटिस कर लिया था और इसके बाद वो ताई किंग और युग जियाओ को मारना छोड़ देता है और जो यान की तरफ़ आता है। आखिरकार जान के जागते रहने की जो स्ट्रेंथ थी वो पहले से ही भयानक थी और उसका हाथ दूसरे लेवल के एम्परर इमॉर्टल लेवल के बंदे की छाती के अंदर घुस सकता है, वो भी फाइटिंग गॉड की पावर के साथ। उन्हें विश्वास नहीं था। इस टाइम पे लुओ सेंग पहले से ही अपने दिल में डिसाइड कर चुका होता है कि जो यान बहुत ही स्ट्रॉन्ग बंदा है, शायद इन तीनों में से सबसे स्ट्रॉन्ग जो यान को ही होना चाहिए, इसीलिए पहले जुआन से निपटा जाना चाहिए। हालाँकि लुओ सेंग इस समय में पहले से ही डरा हुआ था, लेकिन कोई भी रास्ता नहीं था उसे जानने के लिए। एक्शन लेना ही होगा कि क्या वैसा ही था जैसा उसने अंदाज़ा लगाया। तब यान कहता है क्या वन we three करना चाहते हैं आप, खतरा है, लेकिन मैंने काफी बार क्लच किए हैं। जन क्या के एकदम शांत होती हैं, जो देखकर यू तुरंत ही कहता है हम तीनों भाई हैं जो एक साथ सेना में शामिल क्यों नहीं हो सकते, और चाहे कुछ भी हो, हमें कुछ भी करना पड़े हम एक साथ अटैक करेंगे। क्या आप इस बारे में हमसे बात करना चाहती कि क्या सही है और क्या गलत? फाइट में सही और गलत में मैटर नहीं करता। जो सुनकर जॉन स्माइल करते हुए कहता है अरे नहीं यार, मामला ये नहीं है, मैं खुद यही कहना चाहता था कि तुम तीनों एक साथ आओ, एक साथ आना बेहतर होगा, क्या है टाइम भी बचेगा और मुझे एक इंटेंस फाइट भी मिलेगी, तो अच्छी चीज है, एक साथ निपटते हैं, जल्दी से आ जाओ। साथ ही तुम उससे स्पिरिचुअल पावर वाले बंदे को भी क्यों इनवाइट नहीं कर लेते, आखिरकार उसके पीछे छिपे रहने का क्या ही फायदा। जो सुनकर तो लुओ सेंग का जो चेहरा होता है वो नसों से भर गया होता है, आँखें चमकीली हो गई होती हैं और उसकी बॉडी में ठंडक बढ़ती जा रही होती है। वो धीरे धीरे जॉन के पास पहुंचता है और उसकी बॉडी में मॉर्टल पावर फ्लो होने लगती है। साथ ही उसकी मॉर्टल पावर काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग भी लग रही थी। ईहू और जो दूसरा बंदा होता है जिसका दिल जॉन ने छीन लिया होता है, वो भी एक एक करके पीछे की तरफ आ रहे होते हैं। उनकी आंखों में भी एकदम खतरनाक गुस्सा होता है जॉन को टुकड़ों में फाड़ देने का। तीनों संकोच नहीं करते और पावरफुल इमॉर्टल पावर के साथ जोहान की तरफ अटैक कर देते हैं। तीनों के पास अपने अपने वेपन होते हैं, जैसे लुओ सेंग के पास एक लॉन्ग स्वॉर्ड होती है, ईहू के हाथ में एक लाइट साइन हो रही होती है जो बिल्कुल इक्वल दिख रही होती है, और सबसे वीक आदमी के हाथ में एक टाइप का कुछ सांचा होता है। साथ ही इन तीनों के जो हथियार होते हैं लगभग एक जैसे ही लग रहे होते हैं, जैसे एक ही जगह से निकल कर आए हों। साथ ही ब्राउन फॉग में अचानक ये गोल्डन लाइट भी अपीयर होती है, जिससे आसपास का एरिया लाइट अप हो जाता है। जैसे ये लाइट ग्लो होती है, लीडर लुओ सेंग एक क्रूअल बीस्ट की तरह दहाड़ते हुए जोयान की तरफ बढ़ जाता है और बाकी दो भी जॉन को घेरने के लिए आ जाते हैं। सभी की बॉडी इमॉर्टल पावर से कवर होती है, जिससे आसपास का प्लेस जो होता है वो कांपने लगता है। ये देखा जा सकता था कि तीनों द्वारा लगाई गई पावर कितनी पावरफुल थी। जिसके बाद एक बंदा कहता है स्टार किंग स्लैश, और तीनों के ही वर्ड एक साथ चिल्लाते हैं और अपने अपने वेपन्स उठाकर जॉन की तरफ स्लैश अटैक कर देते हैं। ऐसा लग रहा होता है जैसे पूरी एयर को निचोड़ लिया गया और तीन स्लैश अटैक सीधा ही सिल्वर, रेड और ब्लू लाइट के साथ जॉन की तरफ बढ़ने लगते हैं। तीनों लाइट के अंदर की एक्सप्लोसिव पावर को भी जॉन फील कर सकता था, जो सैकड़ों फीट के सरफेस को लॉक कर रही होती है। मतलब कि अब यह कहा जा सकता था कि जोयान के पास छिपने के लिए कोई भी जगह नहीं थी, या तो जॉन को इस अटैक को रोकना होगा या फिर इसे झेलना होगा। तभी जॉन की पलकें झपकती हैं और वो इन तीनों ही लाइट अटैक को देखता है। इस टाइम पे जॉन के पीछे ब्लैक गोल्डन विंग्स अपेयर होते हैं। हालांकि इन्होंने हंड्रेड फीट का एरिया लॉक किया था, लेकिन अगर हंड्रेड फीट के एरिया से बाहर निकल जाए जाए तो जो यान की स्पीड इतनी तेज होती है कि इन तीनों की उम्मीद से भी ज़्यादा उन्होंने कभी सोचा ही ना था कि जो यान की स्पीड इतनी ज़्यादा तेज होगी। साथ ही इस टाइम पे जॉन की बॉडी में बंधी हुई जो रस्सी होती है वो भी टूट गई होती है, जो देखकर ये लोग काफी ज़्यादा हैरान हो जाते हैं। तभी एक बंदा तुरंत ही कहता है, लुओफी सावधान रहो, वो तुम्हें टारगेट कर रहा है। जिस बंदे की पावर गिर गई होती उसका नाम था लुओफी। ऐसा लग रहा था इनका रिश्ता सरल नहीं था, बल्कि ये तीनों ही भाई थे। और जैसे ही लुओ सेंग ने बोलना खत्म किया, एक तेज चीख सुनाई देती है और तीनों ही लोग बिल्कुल एक साइलेंट अंडरस्टैंडिंग के साथ घूम जाते हैं और उनका स्लैश अटैक लुओफी की डायरेक्शन पे चला जाता है। उनके स्वॉर्ड अटैक जैसे ही जॉन से टकराते हैं, वो देखते हैं कि जॉन की फिगर डिस्ट्रॉय हो गई होती है, लेकिन ये होती है एक आफ्टर इमेज और जॉन ने बड़े इजीली उनके अटैक से डॉज कर लिया था। जो देखकर तो लुओ सेंग तुरंत ही कहता है ये बहुत तेज है। वो एक एक करके हर किसी को हराना चाहता है और वो अच्छी तरीके से जानता है कि लुओफी इस टाइम पे सबसे ज़्यादा वीक है, चाहे कुछ भी हो हमें एक साथ एकजुट होना होगा और डरना नहीं चाहिए इसके बारे में। लुओ सेंग की जो आवाज़ होती है वो कंटिन्यू रहती है जाहिर तौर पर। वो जॉन की स्ट्रेटजी को समझ रहे होते हैं और एकदम साइलेंट अंडरस्टैंडिंग के साथ बढ़ रहे होते हैं। और जहाँ तक लुओफी की बात थी जो सबसे कमजोर थी, वो उसे प्रोटेक्ट कर रहे होते हैं, क्योंकि एक बार जब कोई सीरियसली इंजर्ड हो गया तो उनकी अंडरस्टैंडिंग ज्यों की त्यों धरी रह जाएगी। हालांकि जब लुओ सेंग अपने दिल में अच्छी अच्छी बातें और डिसीजन ले रहा होता है, इस टाइम पे उसकी आंखें सिकुड़ गई होती हैं और चमकते ब्लैक गोल्डन विंग्स की एक जोड़ी उसके पीछे दिखाई देती है, जो देखकर लुओ सेंग तुरंत ही हैरान हो जाता है और कहता है तुम्हारी मेरे पास आने की हिम्मत कैसे हुई। ये बंदा अंदाजा लगा रहा था कि जॉन यहाँ पे सबसे वीक पर्सन को ही चूज करेगा, जो कि नॉर्मली हर बंदा करता है। उसकी आंखों में अफसोस भी दिख रहा होता है, तीनों में से सबसे स्ट्रॉन्ग पर्सन था वो, जबकि जॉन को स्ट्रॉन्ग को नहीं वीक को टारगेट करना था। और अगर आप मरना चाहते हो तो आप स्ट्रॉन्ग लोगों को टारगेट करेंगे। इसलिए लुओ सेंग के थॉट में तो जॉन एकदम इडियट पर्सन होता है, क्योंकि अगर वो उसके खिलाफ एक्शन लेगा तो ये वही चीज होगी जो वो चाहता है। इसलिए जैसे ही जॉन सामने आया होता है, लुओ सेंग अपने हाथ को घुमाते हुए थंडर की तरह स्पीड के साथ जोयान की तरफ अपनी स्वॉर्ड को बढ़ा देता है। हालांकि जिस टाइम पे ये स्वॉर्ड लाइट निकलती है, जॉन के हाथ में भी चमचमाता हुआ वाहवांग रूलर दिखाई देता है, जो व्हाइट डिस्ट्रक्टिव हेवनली थंडर से लिपटा हुआ होता है और फ्लेम तो उसमें ऑलरेडी थी। जिसके बाद जॉन तुरंत ही उसकी तरफ अटैक करते हुए कहता है creation level thunder fire destruction. Sorry जोयान नहीं, मतलब जॉन के पास थोड़ी है ये अटैक। आ लुओ सेंग चिल्लाता है थंडर फ्लेम डिस्ट्रक्शन, और उसके चिल्लाते हुए उसके स्वॉर्ड से इमॉर्टल पावर निकलती है और फ्लेम और थंडर एक साथ फ्यूज होते हुए जॉन की तरफ बढ़ जाती हैं कि अब बच के दिखा भाई। तभी जोयान के हाथ में जो रूलर होता है उसमें फ्लेम और थंडर एक साथ फ्यूज होने लगती है और रूलर खुद ब खुद जलने लगता है। फाइट के दौरान जोयान के पास कोई भी संशय नहीं था, यहाँ तक कि जॉन मनमानी ओरिजिन कोई का भी यूज कर रहा होता है, अब उसे चिंता करने की जरूरत नहीं थी। वो केवल अपनी पूरी पावर के साथ लड़ना चाहता था और ऐसे पावरफुल पर्सन का सामना करते हुए जॉन भले ही ओरिजिन गॉड की पावर का यूज करना जरूरी हो वो करेगा, क्योंकि जॉन के लिए क्लोन पहले से ही उसकी पावर का एक पार्ट है। साथ ही जॉन ओरिजिन गॉड क्लोन के साथ तो कभी भी अलग नहीं हो सकता। जॉन उसे बिल्कुल अपना राइट हैंड समझता है और आखिरकार ये सब कुछ खुद को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए है। जिसके बाद जॉन तुरंत कहता है फ्लेम डिवोरिंग थंडर रूलर। हालांकि ये केवल डोमेन लेवल के हाई रैंक का बैटल स्किल है जो कि क्रिएशन लेवल पर नहीं पहुंचा, लेकिन इसकी पावर और लिमिट इसे यूज करने वाले बंदे की पावर पर डिपेंड करती है कि आप इसे किस लेवल तक ले जा सकते हैं। लेकिन बेशक एक फाइटिंग स्किल की अपर लिमिट भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। एग्जाम्पल के लिए फ्लेम डिवोरिंग थंडर रूलर की पावर जो यान द्वारा फ्लेम और थंडर के पावर पर डिपेंड करती है, साथ ही जान की ओरिजिन क्वी पर जो कि 1.2 बिलियन थी, जिसे डबल सी के साथ 2.4 बिलियन माना जा सकता था, जिसे म्यूटेटेड सी के साथ 2.4 बिलियन माना जा सकता था और जो एन इसकी एक्सप्लोजिव पावर को ब्लास्ट कर सकता था। इसलिए जॉन बिना किसी हिचकिचाहट के इसमें सोर्स एनर्जी डाल देता है जितनी इसे चाहिए होती है और हमले को सबसे स्ट्रॉन्ग लेवल पर ले जाता है। आखिरकार उसकी फाइट इमॉर्टल लेवल के बंदे के साथ थी, भले ही जो यान 2.4 बिलियन ओरिजिन क्वी को देख रहा हो, लेकिन फिर भी इमॉर्टल पावर के सामने यह कुछ भी नहीं था। लेकिन लकीली जॉन के पास सपोर्ट के लिए ओरिजिन गॉड क्लोन और इमॉर्टल बॉडी होती है, इसीलिए जॉन न केवल फ्लेम और थंडर की पावर को फ्यूज कर सकता था, बल्कि इमॉर्टल गॉड के क्लोन के साथ कंडेंस होकर इस अटैक की पावर को और भी ऊपर लेवल तक पहुंचा सकता था, जिससे इसकी खुद की पावर क्रिएशन लेवल के इंटरमीडिएट यहाँ तक कि पीक लेवल के बराबर ही थी। और अगले ही पल जब दोनों अटैक एक दूसरे से टकराते हैं तो एक अनबीटेबल पावर चारों तरफ फैल जाती है। दूसरा लुओ सेंग द्वारा स्वॉर्ड स्लैश एकदम से टूट जाता है, जिससे देखकर उसे उम्मीद नहीं थी कि वास्तव में उसका अटैक इतनी आसानी से डिस्ट्रॉय हो जाएगा। वो तुरंत ही कहता है ये पर्सन बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, उसने अपनी पावर छिपा रखी थी, वो कम से कम फिफ्थ स्टेप का इमॉर्टल बंदा होना चाहिए। लुओ सेंग की आंखें डरी हुई होती हैं, लेकिन अचानक ही उसका अटैक हार जाता है और ये अटैक की जो पावर होती है लुओ सेंग की तरफ बढ़ती है और जियान भी अपने रूलर को लेकर उसकी तरफ जाकर उससे टकरा जाता है। लुओ सेंग की बॉडी अचानक हिल जाती है, आंखें सिकुड़ जाती है और वो पीछे की तरफ भागना चाहता होता है, लेकिन अटैक से टकरा कर उसने अपने ग्रेविटेशन पॉइंट को खो दिया होता है और पीछे की तरफ उड़ता हुआ जाता है। जो देखकर लुओ फी और यही तुरंत ही चिल्लाते हुए कहते हैं ब्रदर लुओ फेंग, लुओ शेंग गया भाई वो। इनके इंप्रेशन बदल गए होते हैं। उन्होंने जो यान को लुओ सेंग को गहरी खाई में खदेड़ते हुए देखा था। लुओ सेंग जब जमीन में गिरता है तो धूल ही धूल उड़ गई होती है और जमीन में गड्ढा हो गया होता है, लेकिन बेचारे ने खुद को स्टेबल कर लिया था, मुंह से खून निकल रहा होता है, जिससे देखा जा सकता है कि जॉन के फीट अटैक की पावर कितनी पावरफुल थी। जिसके बाद लुओ सेंग तुरंत कहता है तो तुमने अपनी पावर छिपाई थी, यह सिर्फ इसलिए क्योंकि मैंने तुम्हें कम आका। लुओ सेंग की आंखों में एकदम कोल्ड ऑरा होता है और इमॉर्टल बॉडी के कारण, इमॉर्टल पावर के कारण उसकी जो बॉडी होती है जल्दी हील हो जाती है। बंदा उड़ी दिखा रहा है लेकिन फटी में है। ठीक होने के बाद वो अपने पैर को जमीन में पटकता है और बिल्कुल एक तोप के गोले की तरह हवा में आ जाता है। हरा बवंडर चारों तरफ फैला हुआ होता है और उसकी इमॉर्टल पावर उसे और भी ज्यादा ग्रेट अटैक को यूज करने में कैपेबल बना रही होती है। तभी जॉन कहता है तो क्या हुआ अगर मैंने अपनी पावर को छिपाया? जो देखकर वो बंदा कहता है कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन मेरा ये अटैक आज तुम्हें निश्चित तौर पर मार डालेगा।
और ऐसा कहते हुए लो सैंग किलिंग इंटेंट और के साथ जॉन की तरफ देखता है और सियान श्रॉड के अंदर की सियान एनर्जी साइन होती है और सियान वर्ल्ड वंडर को क्रिएट करती है, जो सीधा ही जॉन की तरफ जा रही होती है और जॉन को ढक रही होती है। इस टाइम पे लुओफी और ईहू भी दहाड़ते हुए उस एजोर बवंडर से लिपटे हुए होते हैं और तीनों ही एक साथ जोयान की तरफ आगे होते हैं, जिसके बाद वो तुरंत ही कहते हैं high grade creation level technique king Ming Qian Huan slash, जो कुछ भी था भाई मुझे समझ नहीं आया कौन सा अटैक है। चारों तरफ की जो हवा होती है वो एकदम भयंकर हो गई होती है और तीनों की इमॉर्टल पावर काफी ज्यादा वाइल्ड और क्रूअल हो गई होती है। बवंडर में लिपटी तीनों हरी श्रॉड काफी ज्यादा वाइल्ड लग रही होती हैं और जोयान की तरफ बढ़ रही होती है। ऐसा लग रहा था कि वे तीनों काफी ज्यादा कॉन्फिडेंट है इस अटैक को लेकर। साथ ही ऐसा लग रहा था ये अटैक उनका कंबाइन अटैक होना चाहिए। साथ ही उन्होंने इस अटैक के साथ काफी स्ट्रॉन्ग लोगों को भी मारा था, इसीलिए उन्हें जॉन को मारने की भी उम्मीद थी। लड़ाई एकदम तेज हो गई होती, लेकिन इस टाइम पे ताई किंग और युगजियाओ ठीक नहीं हुए थे। साथ ही ये समझ में नहीं आ रहा था कि ये जानबूझकर नाटक कर रहे थे या वास्तव में जाल में फंसे हुए थे। लेकिन इस टाइम पे जॉन अकेले लड़ रहा होता है, कहीं फॉग में एक पर्सन पालथी मारकर बैठा हुआ होता है और उसके चारों तरफ थंडर फ्लैग होते हैं, जो किसी टाइम का एक सेफ्टी बैरियर होता है और इसके बंदे के आसपास के एरिया में पावरफुल स्पिरिचुअल पावर का फ्लैक्चुएशन हो रहा होता है, जो कि एल्यूजनरी रेलम की स्पिरिचुअल पावर की तरह दिखता था। स्पिरिचुअल पावर की तरह नहीं दिखता था, बल्कि ये किसी टाइप की सोल प्रोटेक्टिंग टेक्निक की तरह लग रहा होता है। उसकी फोरहेड साइन हो रही होती है। वो तुरंत ही कहता है अगर मैं इन दो लोगों पर कंट्रोल छोड़ दूं तो मैं उस पर कुछ कंट्रोल डाल पाऊंगा, लेकिन इस तरीके से ये दो लोग जाग जाएंगे और स्ट्रेटजी गड़बड़ा जाएगी। ये बंदा एक पल के लिए झिझक रहा होता है और इंतजार कर रहा होता है कि ये तीनों जान को हरा सकते हैं या नहीं। हालांकि सेजी और वॉर्टेक्स को देखते हुए जो जान की तरफ आ रहा होता है, हम देख सकते थे कि जान जो सेंटर में होता है तुरंत ही उसके चारों तरफ फ्लेम सी फैल गया होता है। साथ ही ये ब्लैक फ्लेम इसके अंदर काफी अजीब पावर होती है, जिसने अपने चारों तरफ सब कुछ अपनी फ्लेम से ढक दिया होता है। यहाँ कोई भी आरक्षण नहीं था, चाहे किसी भी चीज को उसने अपने पास देखा उस सबको समेट लिया होता है। साथ ही भले ही जॉन ने इस बैटल स्किल का यूज पागलपन में किया हो, उसके बॉडी की ओरिजिन को अभी भी काफी थी। जॉन तुरंत ही अपनी आंखों को फोकस करता है और एट मिस्टियस बाहुआंग रूलर को लपेटकर बिना किसी डर के तीनों का सामना करता है। उसे डरने की जरूरत नहीं थी, क्योंकि थ्री स्टार ओरिजिन गॉड की इमॉर्टल बॉडी पर जॉन को फुल कॉन्फिडेंस था। लेकिन वास्तव में जॉन के लिए चिंता की बात यह है कि वो पावरफुल पर्सन जिसकी एल्यूजनरी रियलम की स्पिरिचुअल पावर वो कहाँ पर है। एक बार अगर उसका प्लेस जॉन को पता चल जाता है तो फिर कोई खतरा नहीं होगा, बल्कि वही बंदा है जो जॉन के लिए एक छिपा हुआ बड़ा खतरा हो सकता है। बेशक यहाँ पे एम्प्रेस थी, इसलिए जॉन को डरने की कोई जरूरत नहीं थी। हालांकि फाइट के दौरान जॉन ने कभी भी एम्प्रेस को ट्रम्प कार्ड का सपोर्ट करके यूज करते हुए नहीं देखा था। साथ ही जॉन यहाँ पे नहीं उसको हराने के लिए अपनी पावर पर बिलीव करना चाहता था, क्योंकि अगर ये तीनों आर्मी में शामिल नहीं होते तो वो बहुत पहले ही जो यान से हार गए होते। आखिरकार ये तीनों इमॉर्टल हैं जो एक साथ पावर को जब रिवेल करते हैं तो इसे कम नहीं आंका जा सकता। आखिरकार एक वन स्टार इमॉर्टल, दूसरा थर्ड और तीसरा फोर्थ है, और अगर ये अपनी ट्रू पावर अनलेस करते हैं तो इनकी पावर फिफ्थ स्टार को टक्कर देने के लिए पहले ही काफी थी, जबकि जॉन तो इमॉर्टल था भी नहीं। तो चलो गाइस, इसी के साथ अब ये एपिसोड यहीं एंड करेंगे और नेक्स्ट एपिसोड में इस फाइट को एंड करेंगे और देखेंगे कि क्या होने वाला है। क्या जॉन इस फाइट को जीतेगा या हारेगा, I don't know. जो कुछ भी होगा हम नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे। Bye bye three and family, good night, सो जाओ।